हेलो स्टूडेंट, आपका यूपीएससी CSAT प्रीलिम्स बहुत नजदीक है और अभी भी बहुत सारे बच्चों के मन में ये डाउट है, बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं कि सर CSAT पेपर को कैसे क्लियर किया जाए, कैसे क्वालिफाई किया जाए और अगले कुछ दिनों में क्या किया जाए जिससे हमारा CSAT का पेपर क्लियर हो जाए। तो मैं अपने अगले 10-15 मिनट में आपको बताऊँगा कि वो कौन से अप्रोच को अपनाकर आप अगले 10-15 दिन में और ड्यूरिंग द पेपर आप क्या करेंगे जिससे आपके प्रोबेबिलिटी या चांसेस बढ़ जाते हैं CSAT पेपर को क्लियर करने को। देखो, अगर आप पूरे पेपर की बात करते हो तो आपको भी पता है पूरा पेपर तीन पार्ट में आपका डिवाइडेड है, जो कि मैथ्स है, और जनरली मैं मैथ्स को यहाँ मैथ्स नहीं बोलता हूँ, एप्टीट्यूड बोलता हूँ, और एप्टीट्यूड इसलिए क्योंकि वो बेसिक अंडरस्टैंडिंग पूछ रहा होता है, जो आपका कॉन्सेप्ट है उसका बेसिक अंडरस्टैंडिंग पूछ रहा होता है रादर देन एक कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन, एक्सेप्ट वन एंड टू। हर साल एक दो क्वेश्चन हो सकते हो जहाँ पे यूपीएससी कैलकुलेशन पूछ रहा हो, लेकिन बाकी पेपर्स में वो क्या है, बाकी पेपर्स में बेसिक अंडरस्टैंडिंग किसी भी टॉपिक का पूछ रहा होता है। तो आपका एप्टीट्यूड वाला पार्ट हो गया, रीजनिंग वाला पार्ट हो गया और कॉम्प्रिहेंशन वाला पार्ट हो गया। तो कितने क्वेश्चन करने हैं, कैसे क्या अप्रोच होगी, हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली चीज, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको समझनी है, वो आपकी अगली स्लाइड है, और वो अगली स्लाइड आपसे क्या कहती है कि 70% of the questions are coming from 20% of the syllabus. ये आपके लिए जिसे कहते हैं ना ब्रह्म ज्ञान है, कि आप इसको समझो कि जो आपका 70% क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब 45 से 50 क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ जो आपके CSAT में आ रहे हैं, वो अगर आपने अपने 20% सिलेबस कवर कर लिया तो आपको उसमें से ज्यादा चांसेस है कि आपको उतने क्वेश्चन पढ़े हुए मिल जाए एग्जाम में। ठीक है, होता क्या है कि हम लोग सब कुछ करने की कोशिश करते हैं बिफोर द एग्जामिनेशन, ये भी पढ़ लेते हैं, वो भी पढ़ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एप्टीट्यूड की बात करूँ तो बच्चा स्टार्ट कहाँ से करेगा, वो ज्योमेट्री से स्टार्ट करेगा। बच्चा स्टार्ट कहाँ से करेगा, वो प्रोबेबिलिटी से स्टार्ट करेगा। क्यों? क्योंकि वो उसके ईगो को सेटिस्फाई कर रहा होता है। लेकिन क्वेश्चन कहाँ से आता है, क्वेश्चन किसी और टॉपिक से आ रहा होता है। तो आपको समझना क्या है, वो 20% टॉपिक कौन से हैं जहाँ से क्वेश्चन आ रहे होते हैं, और ये कैसे पता चला ये 20% क्वेश्चन, 20% टॉपिक कौन से हैं। ये हमने जब प्रीवियस ईयर पेपर को एनालाइज किया तो हमने पाया कि यूपीएससी केवल कुछ ही टॉपिक से क्वेश्चन पूछ रहा होता है। तो ऐसा नहीं है कि आगे भी ऐसा होगा, ये चेंज भी हो सकता है ट्रेंड।
लेकिन हम बात कर रहे हैं कि जो बचा हुआ समय है उसमें सबसे बेस्ट अप्रोच क्या है जिससे हम एग्जाम को क्लियर कर जाएँ। मैं आपसे यहाँ पे ये नहीं कह रहा हूँ कि आप बाकी कुछ ना पढ़ो, मैं बस आपसे यहाँ पे ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप इन टॉपिक्स को करते हो तो आपकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है एग्जाम को क्लियर करने की। आपके पास टाइम है, आपके पास समय है, तो आप बाकी टॉपिक्स को भी प्रॉपरली पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन प्रायोरिटी वाइज जो नेक्स्ट कुछ टॉपिक है उनको आप स्टार्टिंग से करोगे, ठीक है। तो ये गोल्डन स्टेटमेंट है जो आपको समझना ही समझना है, ठीक है। देखो, ये अगर आप सब्जेक्ट की बात करें, हम डिस्कस कर चुके हैं, सब्जेक्ट में तीन पार्ट है बेसिकली आपका। इस मैथ्स की जगह मैं हमेशा बोलता हूँ क्या आता है, एप्टीट्यूड आता है। मैंने जानबूझ के स्लाइड में एप्टीट्यूड क्यों नहीं लिखा, इसलिए नहीं लिखा क्योंकि वरना बच्चा के कुछ नया आ गया। नहीं, ये है मैथ्स ही, लेकिन एप्टीट्यूड क्या है, मैथ्स क्या होता है, जब आपसे बेसिक वो जिसे कहते हैं ना कि क्वेश्चन, फॉर्मूलाज, उनका एप्लीकेशन पूछ रहा हो। यहाँ पे क्या है, जैसे परसेंटेज एक टॉपिक लूँ मैं, तो परसेंटेज का बेसिक अंडरस्टैंडिंग में दो परसेंट के कंपैरिजन पे आप देखो, उठा के आप पेपर देखो, कम से कम दस क्वेश्चन ऐसे पूछे गए हैं जो एक टॉपिक पे है कि आप दो चीजों के परसेंटेज को कंपेयर नहीं कर सकते हो जब तक उनका रेफरेंस नहीं पता, जब तक उनकी बेस वैल्यू नहीं पता, ठीक है ना। तो ये आपको समझना है कि ये बड़ा सिंपल सा है आपके लिए कि आपको, जिसे कहते हैं ना कि आपको ये समझ में आना चाहिए कि यहाँ पे एप्टीट्यूड की बात हो रही, मैथ्स की बात नहीं हो रही है। सिमिलरली रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन, तो ये हम लोग वन बाय वन डिस्कस कर रहे होंगे इसको, ठीक है। नेक्स्ट अगर आप देखते हो मैथ्स की अगर हम लोग बात करें, एप्टीट्यूड की बात करें, तो ये वो कुछ टॉपिक हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट हैं। इनका कितना वेटेज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, लेकिन आपको यहाँ पे ये टॉपिक ध्यान में रखने हैं कि अगर मैं एग्जाम में प्रिपेयर करने जा रहा हूँ तो ये टॉपिक तो मिनिमम मुझे आने ही चाहिए। हम यहाँ पे एक टॉपिक को और ऐड कर देते हैं, वो टॉपिक कौन सा है हमारा, एलसीएम और एचसीएफ। इस टॉपिक को एक्स्ट्रा, कई बार क्या होता है नंबर सिस्टम में ही लोग इसको ऐड कर देते हैं, कई बार अलग से भी होता है, तो ये आप इसको अलग से कर सकते हो कि एलसीएम एचसीएफ आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। ये मैंने एक पाई चार्ट की हेल्प से आपको समझाने की कोशिश किया है कि कौन से टॉपिक का वेटेज क्या है। देखो, जैसे अगर मैं नंबर सिस्टम की बात करूँ तो आ, अगर आप एक आ, 2020 का आई थिंक या 19 का पेपर उठा के देखोगे तो आप ये पाओगे कि 15 से 16 क्वेश्चन जो है सिर्फ नंबर सिस्टम से थे, ठीक है ना। जब हम नंबर सिस्टम की बात कर रहे हैं तो हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं जो यूनिट डिजिट के क्वेश्चन आते हैं, जो नंबर ऑफ़ ज़ीरो से क्वेश्चन आ रहे होते हैं, जो क्वेश्चन आपके डिविजिबिलिटी रूल पे आ रहे होते हैं, डिजिट के इंटरचेंजिंग पे आ रहे होते हैं, वो सब नंबर सिस्टम और जितना भी नंबर रिलेटेड चीज़ें होती हैं, कई बार पेज वाले क्वेश्चन आ रहे होते हैं, इतने डिजिट हैं, कौन सा पेज होगा, तो ये सब चीज़ें आप नंबर सिस्टम के अंदर ले सकते हो। तो आप पाओगे कि जो 15-16 क्वेश्चन है वो सिर्फ़ एक टॉपिक से आ रहा है, वो कौन सा टॉपिक है? नंबर सिस्टम। सिमिलरली अगर आप 2013 का पेपर देखोगे तो आप 2013 में पाओगे कि 2013 में जो है ये एक सिंगल टॉपिक जो परसेंटेज है, यहाँ से 14-15 क्वेश्चन आए हुए थे एक ही टॉपिक से, और वो भी कौन से क्वेश्चन? जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग से हैं। ठीक है, अगर आपको परसेंटेज की बेसिक अंडरस्टैंडिंग है तो आप उन क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हो। सिमिलरली अगर आप देखोगे तो रेशियो, अब देखो है क्या, आपको अगर परसेंटेज क्लियर है तो आप सिर्फ़ परसेंटेज का क्वेश्चन ही नहीं सॉल्व कर पाओगे। देखो आप परसेंटेज से ही अगर आपको आता है तो आप प्रॉफिट एंड लॉस भी कर लोगे, लाभ एंड हानि जिसे हम बोलते हैं। काफी हद तक सीआई और एसआई का कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर हो जाएगा अगर आपको परसेंटेज आता है तो। काफी हद तक, या अगर मैं बात करूँ तो मिक्सचर के क्वेश्चन भी आपके सॉल्व हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि आधा मिक्सचर जो होता है वो परसेंटेज से होता है, आधा मिक्सचर जो है रेशियो से होता है। तो परसेंटेज अपने आप में आपको सिर्फ़ बेसिक क्लियर करना है, बाकी टॉपिक क्या है आपको अपने आप ही थोड़ा प्रैक्टिस से हो जाएँगे। तो ये एक परसेंटेज जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग क्वेश्चंस की वो आपको आनी चाहिए। सिमिलरली रेशियो, सिमिलरली डीआई। अब डीआई क्या है? डीआई कुछ अलग नहीं है। अगर आपको एवरेज आ रहा है, परसेंटेज आ रहा है, रेशियो आ रहा है, तो डीआई आपको अपने आप आ जाएगा। क्यों आ जाएगा? क्योंकि डीआई में बेसिक कॉन्सेप्ट रेशियो का ही लगता है और अदर टॉपिक का लगता है, लेकिन डेटा आपको डायरेक्टली क्वेश्चन के फॉर्म में नहीं, एक चार्ट फॉर्म में दिया रहता है। जैसे मान लो ये पाई चार्ट है, अब ये एक डेटा गिवन है, अब इसी से आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि भाई मुझे बताओ कि नंबर सिस्टम से ज्यादा क्वेश्चन आता है या परसेंटेज से ज्यादा क्वेश्चन आता है। तो ये पाई चार्ट है, एक डेटा है, उस डेटा से आपको क्वेश्चन लेना होगा, सॉरी डेटा लेना होगा और आपको क्वेश्चन का आंसर देना होगा। तो ये आपको समझना है कि ये वो टॉपिक है जो आपके इंपॉर्टेंट है मैथ्स में, ठीक है। ये वो 20% टॉपिक है जहाँ से 70% क्वेश्चन आ रहे होते हैं। सिमिलरली अगर मैं बात करता हूँ रीजनिंग की, तो रीजनिंग में आप देखोगे तो ये आपके वो टॉपिक हैं जहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हैं। अब देखो जो पजल्स वाले हैं, अब पजल्स एक ब्रॉड टर्म है, इसमें कौन-कौन सी पजल्स हो सकती है? इसमें अरेंजमेंट की पजल्स हो सकती है, इसमें ब्लॉक्स वाली पजल्स हो सकती है, इसमें ब्लड रिलेशनशिप वाली पजल्स हो सकती है। तो पजल्स एक ब्रॉड टर्म है, लेकिन पजल्स की प्रैक्टिस क्यों जरूरी है? क्योंकि अच्छी बात क्या होती है, पजल्स जनरली क्या होता है, पजल्स का क्वेश्चन आपको एक डेटा दिया रहेगा और फिर उसके साथ में आपको चार से पाँच क्वेश्चन पजल्स के होंगे। अब अच्छा क्या है, अगर आपने वो पजल्स को सॉल्व कर लिया, जो डेटा दिया है अगर आप उसको एनालाइज कर लेते हो डेटा के, तो आपके एक साथ पाँच क्वेश्चन, जैसे मुझे याद है 2013 में अगर आप देखोगे तो ब्लड रिलेशनशिप पे क्वेश्चन दिया हुआ था और फिर साथ में आपको चार पाँच क्वेश्चन दिए हुए थे उसके, तो आपने एक फिगर बना लिया, फिर पाँच क्वेश्चन आपको दे रहा है, तो ये आपके लिए सबसे बेस्ट पार्ट है। कई बार सिटिंग सर्कुलर अरेंजमेंट दे देगा और उसको राम जो है श्याम के दाएँ बैठा हुआ है, घनश्याम बाएँ बैठा हुआ है, इस तरीके से पूछ रहा होगा। तो पजल्स वाले क्वेश्चन क्या एक बार बन गया, तीन चार मिनट लेगा, लेकिन आपको चार पाँच क्वेश्चन रेगुलर हो जाएँगे। तो आप प्रीवियस ईयर पेपर के एटलीस्ट सारे पजल्स को सॉल्व कर डालो, वो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। फिर आपका सिलॉक्स एंड वेन डायग्राम है। आप अगर देखोगे, अगर मैं बात करूँ फिर से एक एनालिसिस की, अगर मैं प्रीवियस ईयर पेपर के एनालिसिस की बात करूँ तो आप पाओगे, आप यहाँ पे देख सकते हो कि अब देखो यहाँ पे क्या है कि सबसे अधिक पजल्स का वेटेज है, थर्टी परसेंट क्वेश्चन। क्यों? क्योंकि इसमें सिटिंग अरेंजमेंट वाले भी पजल्स आ जाएँगे, इसमें आपके ब्लॉक्स वाले पजल्स आ जाएँगे, या बोल देगा कि भाई राम श्याम के ऊपर रह रहा है, सात फ्लोर है, इसके नीचे रह रहा है, तो ये सब चीजें आपको पजल्स में आएँगी। तो आपको पजल्स बढ़िया से करके जाना है और आपको प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चन सॉल्व करके जाने हैं। फिर आप देखो यहाँ पे सिलॉक्स, सिलॉक्स भी आपका अगर आप देखोगे तो ये दस परसेंट आपका सिलॉक्स जो है आ रहा होता है। अब दस परसेंट का मतलब क्या है, अगर तीस क्वेश्चन है तो तीन क्वेश्चन आपके सिलॉक्स के मिनिमम होते ही होते हैं, ये एवरेज है। तो किसी साल चार भी आएगा, किसी साल दो भी आएगा, किसी साल एक भी आएगा, किसी साल पाँच भी आ रहा होगा, लेकिन ऑन एन एवरेज आपको ये टॉपिक अच्छे से आना चाहिए। फिर आप देखो तो स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, आपको एक स्टेटमेंट दे देगा जनरली यूपीएससी और उसके बिहाफ पे कंक्लूजन पूछ रहा होगा कि कई साल कई बार स्टेटमेंट होता है, एक स्टेटमेंट दे दिया, राम जब भी बाजार जाता है तो उसका एक्सीडेंट हो जाता है। अब ये एक स्टेटमेंट है, अब इसका क्या कंक्लूजन निकल सकता है <clears throat> कि राम बाजार गया उसका एक्सीडेंट हो गया है, ठीक है, बहुत सारे कंक्लूजन हो सकते हैं, आपने पढ़ा होगा। अभी मैं वो टॉपिक पे नहीं जा रहा हूं, हमारा एम क्या है कि बताना कौन से टॉपिक आ सकते हैं। तो अब स्टेटमेंट कंक्लूजन वाले पार्ट भी आप देखोगे तो ये कॉम्प्रिहेंशन में पूछता है और रीजनिंग वाले पार्ट में भी आपसे पूछ रहा होता है। फिर रैंकिंग और सिटिंग अरेंजमेंट, मैंने देखा है कि यहाँ से भी दो तीन दो तीन क्वेश्चन पूछ ही रहे होते हैं। ठीक है, कई बार लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट पूछ लेगा, दे देगा सात लोग बैठे हुए हैं, सेवन पीपल आर सिटिंग, और आपसे कहेगा, अब पूछेगा कि दो कॉर्नर में मान लो ए और बी बैठे हुए हैं, या बी ए के बगल बैठा हुआ है, बी ए के दाएँ बैठा हुआ है, तो आपको सिटिंग अरेंजमेंट कई बार पजल्स फॉर्म में देगा जहाँ चार पाँच क्वेश्चन होंगे, कई बार सिटिंग अरेंजमेंट आपको सिंगल एक क्वेश्चन दे देगा। तो ये वाला टॉपिक आपका अच्छे से तैयार होना चाहिए। देखो हमारा एम क्या है, हमारा एम यहाँ पे कट ऑफ क्लियर करना है। हमारा एम यहाँ पे बिल्कुल नहीं है कि हम पूरे पेपर की मास्टरी करें या 80 में 80 क्वेश्चन करके आए, क्योंकि जीएस हमारे ऊपर ऑलरेडी एक बर्डन या बर्डन कहेंगे या फिर ऑलरेडी एक बहुत लंबा सिलेबस वहाँ पे हमारे पास है। तो अगर आप एटलीस्ट इन चार टॉपिक की मास्टरी कर लेते हो तब भी आप आराम से कट ऑफ को क्लियर कर जाओगे। फिर कुछ कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन होते हैं रीजनिंग में, जैसे कई बार आपसे आ, एक ब्लॉक दे देगा आपको, कुछ उसमें अंक दे देगा कि भाई यहाँ नंबर दिया मान लो दो चार, यहाँ छह दे दिया, फिर ऐसे कुछ नंबर देके यहाँ पूछ लेगा क्या है। तो ये कुछ प्रैक्टिस से हो जाता है, कुछ वहीं पे क्लिक करता है कि भाई क्लिक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। कई बार सीरीज वाले क्वेश्चन होंगे, कई बार तुरंत क्लिक करेंगे, कई बार क्लिक ही नहीं करता एग्जाम में। हम लोग के साथ भी होता है, बच्चा आता है सर ये क्वेश्चन बता दो, अब कई बार तो तुरंत क्लिक कर जाता है, कई बार क्लिक नहीं करता है। तो ये भी प्रैक्टिस ही माँगता है। तो एटलीस्ट आप प्रीवियस ईयर को देख सकते हो कि किस तरह क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ये चार पाँच टॉपिक को हिट करो, ये वो 20% टॉपिक है जहाँ से 70% सिलेबस आपका एग्जाम में पूछा जा रहा होता है, ठीक है ना। ओके नेक्स्ट, अब देखो कॉम्प्रिहेंशन की अगर मैं बात करूँ तो कॉम्प्रिहेंशन अपने आप में बहुत ब्रॉड है, ठीक है ना। बहुत सारी चीजें हैं, ऑथर का व्यू आपको पता होना चाहिए, ऑथर क्या कहना चाह रहा है उसके लिए आपको प्रैक्टिस चाहिए होती है। लेकिन देखो मेरा एम क्या है, आपको बताना कि क्या मिनिमम करके आप कट ऑफ क्लियर कर सकते हो। तो मेरा ये कहना है कि मैंने जो पाया, जो पेपर का एनालिसिस किया, कि ये तीन लॉजिक जो हैं, अगर आपको ये तीन चीजें पता हैं कि भाई इन्फ्रेंस कैसे निकालते हैं, मेन आइडिया कैसे निकालते हैं, अजम्पशन, क्योंकि सबकी कुछ कुछ ट्रिक्स हैं, कुछ टिप्स हैं। फॉर एग्जांपल अगर मेन आइडिया पूछ रहा है तो मेन आइडिया क्या है, हमेशा आप पाओगे कि मेन आइडिया जनरली जो कॉम्प्रिहेंशन में गिवन है उसी से मेन आइडिया, मतलब वो एक्सप्लिसिटली मेंशन होगा या लिखा होगा वहाँ पे, वही आपका मेन आइडिया होगा। लेकिन अब इन्फ्रेंस की बात करें तो इन्फ्रेंस कभी भी डायरेक्ट नहीं गिवन होगा आपको उसमें, इस, जो आपका पैराग्राफ होगा या जो आपका कॉम्प्रिहेंशन होगा। तो अगर आपको ये पता है, जैसे मान लो आपसे इन्फ्रेंस पूछ रहा है, कोई ऑप्शन दिया है जो डायरेक्टली वहाँ पे गिवन है इन जनरल, तो आप उसको एक बार एलिमिनेट कर सकते हो या देख सकते हो, आपके पास एक, एक कम से कम चांसेस है, ओके इसके चांसेस कम है सही होने के। ऐसा नहीं कि वो सही ही नहीं होगा, लेकिन चांसेस कम है कि ये सही होगा। तो ये आपको कुछ कुछ आइडिया पता होना चाहिए कि भाई मेन मेन आइडिया, इन्फ्रेंस और अजम्पशन कैसे निकालते हैं, तब भी आप कम से कम चार से पांच क्वेश्चन तो आसानी से सॉल्व कर ही लोगे। उसके बाद और भी आपको जब आप कॉम्प्रिहेंशन की क्लास करोगे तो आपको आइडिया होगा कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे होते हैं। लेकिन ये तीन पार्ट ऐसे हैं जो आपको अगर आता है प्रॉपर तरीके से तब भी आप एक अच्छे खासे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो कॉम्प्रिहेंशन वाले पार्ट में। बाकी पार्ट में देखो, कॉम्प्रिहेंशन में कहना बड़ा मुश्किल है कि 20% सिलेबस है 70% क्वेश्चन। क्यों? क्योंकि यहां सिलेबस कुछ डिफाइन नहीं है, यहां तो कॉम्प्रिहेंशन है उसका आपसे पूछेगा, लेकिन ये वो तीन चीजें हैं जिसको अगर आप करते हो तो चार पांच क्वेश्चन इन तीन आइडियाज पे होता ही होता है। तो अब यहां पे 20% की बात मैं नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप शुरुआत कर रहे हो तो सबसे पहले इस पे मास्टरी इन तीनों चीजों पे हासिल कर लो, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब आपने जो मैंने बताया उसको कर तो लिया, ठीक है ना, आपने इसको पढ़ लिया, लेकिन अब कैसे, अब डायरेक्टली एग्जाम तो जा नहीं सकते हैं। तो मैं हमेशा बच्चों से कहता हूं, ये तो हो गया हमारा पहला निष्कर्ष कि ये जो टॉपिक हमने डिस्कस की इसको आपको सही से पढ़ना है, लेकिन डायरेक्टली एग्जाम में जाने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो आपकी नेक्स्ट स्लाइड है। हमने प्लानिंग कर ली, हमने एक प्लानिंग की कि भाई मैं 20% सिलेबस पढ़ूंगा, प्रिपेयर भी कर लिया, लेकिन अब प्रैक्टिस बची हुई है। तो ये भी आपके लिए गोल्डन स्टेटमेंट है कि आपको 10 डेज में 10 मॉक, ठीक है ना, कम से कम आपको 10 मॉक दे के जाने ही। और मैं आपसे ये भी कहूंगा कि अगर आप चाहो तो आप ये कर सकते हो कि जो टाइमिंग वहां पे CSAT की है एग्जैक्टली सेम टाइम पे आप यहां पे भी एग्जाम 10 दिन दो। पहली चीज, क्यों? क्योंकि कई बार होता है ना कि पेपर वन देने के बाद मैंने देखा है बच्चों को मतलब नींद आने लगती है, पेपर टू से पहले लिथार्जिक हो जाते हैं, या कई बार होता है वो पेपर वन को इतना डिस्कस कर लेंगे, इतना डिस्करेज हो जाएंगे कि पेपर टू के लिए वो एनर्जी नहीं बचती है। तो ये कुछ चीजें आपको अवॉइड करनी है in the exam, during the examination. Paper one हो गया, ठीक है, अब जो दे दिया देखेंगे बाद में, अभी डिस्कस नहीं करना, अभी पेपर टू पे फोकस करना है। एंड सेकेंड थिंग, आपको वो 10 मॉक बिफोर द एग्जामिनेशन देना ही देना है, इनको एनालाइज करना है। और मॉक देना कैसे है, ऐसा नहीं कि आज मैंने मैथ्स दे दिया, सुबह मैथ्स दिया, दोपहर में रीजनिंग सॉल्व किया, शाम को कॉम्प्रिहेंशन, नहीं। आप 2 घंटे का स्टॉप वॉच लगाओ, एग्जैक्टली वही सेकेंड हाफ में बैठो जैसा आपका यूपीएससी में एग्जाम होता है। आपको अपनी बायोलॉजिकल क्लॉक भी सेट करनी है उसके अकॉर्डिंग, मतलब आपका मेंटल प्रिपरेशन हो जाए कि ओके मैं एक पेपर दे रहा हूं, और जब आप एक्चुअल में पेपर दे रहे हो तो आपको लगे कि मैं एक मॉक पेपर दे रहा हूं। तो आप 10 मॉक कैसे, जो हमने डिसाइड किया, जो हमने 20% सिलेबस की बात की, उसको पढ़ के आपको ये दस मॉक देना है और देखना है आप कितना इसमें स्कोर कर पा रहे हो। और ये आपके लिए एक, एक जिसे कहते हैं ना कि आपको इसको एनालाइज भी करना, कुछ गलती कर रहे हो उसको एनालाइज करना। मॉक देना कैसे है, दो घंटे की स्टॉप वॉच, बैठोगे आप, सारा पेपर एक साथ दोगे, ऐसा नहीं कि अलग। जनरली मॉक बच्चे समझते हैं ओके मैं कभी भी दे रहा हूं, ये सही तरीका नहीं है। आप कोशिश करना सेकेंड हाफ में जो आपका टाइमिंग है वही आप मॉक यहां पे दे रहे हो, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका कि बिफोर द एग्जामिनेशन या एग्जाम से पहले आपको क्या करना है। अब मैं आपको नेक्स्ट बताने जा रहा हूं कि जब आप एग्जाम दे रहे हो ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन आप कैसे पूरे पेपर को हैंडल कर सकते हो, ठीक है। और देखो मेरा जो तरीका है ये कोई ऐसा कुछ नहीं है कि मैं आपको कुछ मैजिक दे रहा हूं, नहीं, nothing is magic, some small small tips हैं, अप्लाई करोगे चांसेस बढ़ जाएंगे आपका एग्जाम क्लियर होने का, ठीक है। नेक्स्ट आप देखो, ये भी आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैंने जनरली पाया है, आप इसे मॉक पेपर में भी ट्राई करना इस चीज को, कि during the mock paper, during the examination generally बच्चा क्या करता है, वो क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करता है and move till question number 80, या वो क्वेश्चन नंबर 80 से स्टार्ट करेगा या फिर वो क्वेश्चन नंबर एक जस्ट मिनट वन से लेके या तो वो सॉरी वन से लेके या तो वो क्वेश्चन नंबर 80 तक जाएगा और या फिर क्वेश्चन नंबर 80 से स्टार्ट करके वो क्वेश्चन नंबर वन तक आएगा। कोई दिक्कत नहीं, आप कैसे भी जा सकते हो। लेकिन होता क्या है, मान लो आपने क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट किया और आप 80 की तरफ जा रहे हो और दो घंटे का समय खत्म हो गया, हो सकता हो आप पचासवें क्वेश्चन तक ही पहुंच पाओ, ठीक है। अब एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि 70 से लेके 80 नंबर तक जो क्वेश्चन था वो बहुत सिंपल हो, बहुत सिंपल हो, या फिर अगर आप 80 से एक की तरफ आ रहे हो तो हो सकता हो आप 20वें क्वेश्चन तक ही सॉल्व कर पाओ, 20वें क्वेश्चन तक ही सॉल्व कर पाओ, और हो सकता हो एक से लेके दसवां क्वेश्चन बहुत ईजी हो। तो ऐसे केस में क्या है कि आप लक का सहारा ले रहे हो कि आप इजी, क्योंकि पूरा पेपर डिफिकल्ट नहीं होता है। आप अगर प्रीवियस 10-11 साल का पेपर देखोगे तो कभी भी पूरा पेपर डिफिकल्ट नहीं होता, पेपर सिंपल होता, कुछ पार्ट सिंपल है, कुछ डिफिकल्ट है, ऐसा कुछ पेपर आ रहा होता है। तो आप ये समझो कि पहले 15 से 20 मिनट में, ठीक है, आपको क्या करना है, आपको जिसे कहते हैं ना कि आ, आपको पूरा पेपर एक बार थॉरली रिवाइज, मतलब रिवाइज मतलब थॉरली देख लेना है कि फर्स्ट क्वेश्चन से लेके आप, मतलब होता है ना कि आप, आप एक बार विजिट कर लो सारे क्वेश्चन, मतलब पहले क्वेश्चन से लेके 80 क्वेश्चन तक आपने सॉल्व करना चालू किया। और पहले 15-20 मिनट में मैं बच्चों को हमेशा कहता हूं कि ये सबसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन, चुन चुन के सिंपल क्वेश्चन, ठीक है ना? जितने सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, आपने एक से स्टार्ट किया, ओके, पहला देखा, कुछ कम समझ में आया, ठीक है, बाद में देखूँगा, दूसरे पे चला गया मैं, दूसरा सिंपल है, लग रहा हो जाएगा, सॉल्व कर लिया, पांचवा लग रहा हो गया, सॉल्व कर लिया, बारहवां लग रहा हो गया, हो जाएगा, सॉल्व कर लिया। तो ऐसे करके आप पूरा पेपर एक बार देख लो, उससे फायदा क्या होगा, कहीं मान लो सिंपल आया है, कहीं डिफिकल्ट आया है, तो आपको एक मेंटल मैप बन जाएगा, आपको एक आइडिया लग जाएगा, ठीक है ना, और आपको एक समझ में आ जाएगा कि कैसे पूरे पेपर को सॉल्व करना है, ठीक है। तो पहले 15-20 मिनट आप पेपर को देख लो, समझ लो, जो सिंपल क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हो सॉल्व करते चलो इनको। आप पाओगे कि फर्स्ट हाफ एन आवर में या पहले एक घंटे में आपके बहुत सारे सिंपल सिंपल वाले क्वेश्चन हो गए हैं। अब सेकेंड हाफ या सेकेंड एक घंटे में आप जो थोड़ा डिफिकल्ट है, थोड़ा मॉडरेट लेवल के हैं, उनको आप सॉल्व करते चलो, क्योंकि पूरा पेपर तो सॉल्व करना नहीं आपको, कितने क्वेश्चन करने बताऊँगा मैं अभी आपको। तो आप ये जरूर ध्यान रखना कि पहले 15-20 मिनट पूरे क्वेश्चन को देख लो, फिर आप क्या करोगे, पहले एक घंटे में जितने सिंपल वाले पार्ट हैं चुन चुन के सिंपल क्वेश्चन करना है, ठीक है। आपको कट ऑफ क्लियर करना है, मार्क्स नहीं जुड़ने वाला, आपको ये समझ में आना चाहिए। तो ये आप अपने मॉक में ट्राई करना और उसके बाद ये स्ट्रेटजी आप एग्जाम में भी ट्राई कर सकते हो। फिर मैं जो सबसे इंपॉर्टेंट नेक्स्ट स्ट्रेटजी है ये भी मैं बताता हूं बच्चों को कि ये भी आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये भी बच्चों के लिए, जिसे कहते हैं ना कि एग्जाम में बहुत हेल्पफुल होती है। देखो, मैं बच्चों से हमेशा कहता हूं never become a warrior, be like a hunter, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, आपने बहुत सारी मूवीज देखी होंगी, ट्रॉय जैसी मूवी देखी होगी जहां पे बहुत बड़ा योद्धा रहता है, लेकिन एक प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ एक आदमी जाता है उसको मार देता है और वो पूरे युद्ध को जीत लेता है। ऐसे बहुत सारी स्टोरीज हैं अगर आप हिस्ट्री में जाओगे तो, ठीक है। एक्चुअल में है क्या पूरा कॉन्सेप्ट, वॉरियर क्या होता है? देखो दिक्कत क्या है, सपोज मैं एज अ टीचर अगर हूं, मान लो मेरा मैथ्स बहुत अच्छा है, मैं एग्जाम देने गया और बाई चांस की बात है कि मैथ्स का पोर्शन बहुत डिफिकल्ट था। अब होगा क्या, अगर मैं मैथ्स के क्वेश्चन से जूझ रहा हूं, सॉल्व नहीं कर पा रहा हूं, और हो सकता है रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन बहुत सिंपल आए हों, ठीक है ना, लेकिन मैं वॉरियर की तरह नहीं, मुझे इस क्वेश्चन को करना ही है, जूझ रहा हूं और मैं पांच मिनट सात मिनट एक एक क्वेश्चन पे लगा रहा हूं। अब देखो आपको समझना क्या है, चाहे मैथ्स हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे कॉम्प्रिहेंशन हो, सबके मार्क्स बराबर है, ढाई नंबर का सब है, ठीक है। अगर ढाई नंबर का तीनों है तो आप ये समझ लो कि आपको करना क्या है, आपको सिंपली एक क्वेश्चन को आप चाहे मैथ्स का करो, चाहे रीजनिंग का, और चाहे आप कॉम्प्रिहेंशन का कर रहे हो, सब में आपको बराबर मार्क्स मिलेंगे। तो आपको क्या बनना है, मैंने क्या कहा, चुन चुन के simple question, be like a hunter.
ठीक है ना? हंटर क्या करता है? जहाँ शिकार दिखा वहीं पे। वॉरियर ने लड़ना नहीं है कि शेर के सामने आप खड़े हो गए, ठीक है ना? आपको वॉरियर बनना है। मतलब क्या है? अब वो रीजनिंग का क्वेश्चन होगा, कॉम्प्रिहेंशन का होगा या मैथ्स का होगा, जो सिंपल होगा मैं वही करूँगा, जो आ रहा होगा मैं वही करूँगा। थंब रूल क्या है? थंब रूल ये है, अगर किसी क्वेश्चन में आपको एक मिनट से ज्यादा लग रहा है और आपको समझ में नहीं आ रहा क्या करना है, आप उस क्वेश्चन को छोड़ दो। आपको वहाँ पे वॉरियर नहीं बनना है, आप उस क्वेश्चन को छोड़ दो। बाद में आपके पास जब टाइम होगा तब आप आके देख लेना। मैंने क्या पाया हुआ है, कई बार बच्चा पाँच मिनट बर्बाद कर देगा एक क्वेश्चन में, और पाँच मिनट के बाद मान लो सॉल्व भी कर लिए, तो हो सकता है उस पाँच मिनट में रीजनिंग के दो क्वेश्चन हो जाएँ, हो सकता हो कॉम्प्रिहेंशन के तीन क्वेश्चन कर लो, हो सकता हो पाँच मिनट में पजल सॉल्व कर लो जिससे पाँच क्वेश्चन हो जाएँ आपके। तो ये ध्यान रखना है, ये आपको कॉन्शियस होकर काम करना है कि किसी भी क्वेश्चन में एक मिनट से ऊपर नहीं दूँगा अनटिल अनलेस मुझे ये लग रहा हो कि मैं अगले इसको 20 सेकंड में सॉल्व कर लूँगा। जैसे फॉर एग्जांपल पजल्स है, तो पजल्स कई बार एक मिनट में नहीं बनेगी, लेकिन ठीक है मुझे एक आइडिया तो लग रहा है ना कि क्या करना है। तो ये आपके लिए एकदम गोल्डन स्टेटमेंट है, अगर आप इसे फॉलो करोगे तो आपकी अगेन प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है। अब देखो, एक कंफ्यूजन हमेशा बच्चों का रहता है कि सर कितने क्वेश्चन करें कि जिससे मेरा एग्जाम क्लियर हो जाए। तो मैं आपको एक मैप दे दे रहा हूँ, एक आपको बता दे रहा हूँ। देखो, आपको कट ऑफ क्लियर करना है, मतलब वन थर्ड मार्क लाना है, ठीक है। तो आपको एक्चुअल पास होने के लिए 27 मार्क्स चाहिए, 27 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। 27 क्वेश्चन अगर आप सही करोगे, करेक्ट करोगे, तो आपके जो मार्क्स होंगे वो आपके मार्क्स होंगे 67.5, मतलब आपको 27 क्वेश्चन सही करने हैं एग्जाम में। अब 27 क्वेश्चन आपकी नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है ना। तो अब ऐसा तो पॉसिबल नहीं कि आपने 27 किया और 27 सही हो गए, जीरो नेगेटिव है, ठीक है ना। तो मैंने कुछ आपको यहाँ पे स्ट्रेटजी बनाई है, आप इसको समझते हैं, और ये अगर आप करोगे तो कितना अप्रोच होगा, कितने क्वेश्चन करने वो हम डिस्कस कर लेंगे। देखो, आप अगर तीन क्वेश्चन गलत कर रहे हो तो आपका एक क्वेश्चन का मार्क्स कट जाए, क्योंकि वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग भी है। तो या तो आप एक क्वेश्चन सही करो या तीन क्वेश्चन गलत कर दो, आपका एक क्वेश्चन, जैसे आपको अगर एक क्वेश्चन करने में ढाई मार्क मिलेगा तो तीन क्वेश्चन गलत करने में आपका ढाई मार्क चला भी जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर आपको ये क्वालिफिकेशन के लिए 27 का आंकड़ा छूना है, अगर आपको ये क्वालिफिकेशन के लिए मान लो 27 का आंकड़ा छूना है, तो अब ये तो पॉसिबिलिटी बिल्कुल कम ही है कि आपने 27 क्वेश्चन किया, जीरो गलत हुआ और इफेक्टिव आपका 27 क्वेश्चन सही हो गया, इसकी तो पॉसिबिलिटी बहुत कम है। अब एक पॉसिबिलिटी है कि आपने 30 क्वेश्चन किए, टोटल 30 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, और अब देखो अगर 30 क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए तो आपको क्वालिफिकेशन के लिए इफेक्टिव 27 क्वेश्चन सही करने हैं, मतलब तीन क्वेश्चन आपके जिसे कहते हैं ना कि अगर आपने यहाँ पे तीन क्वेश्चन सही से ज़्यादा किए मतलब इफ़ेक्टिव से तीन क्वेश्चन आपके ज़्यादा सही हुए हैं तो गलत करने की पॉसिबिलिटी कितनी है? मैंने आपसे कहा, आप एक क्वेश्चन सही करोगे, ढाई मार्क मिलेगा, तीन क्वेश्चन गलत करोगे, ढाई मार्क कट जाएगा। अगर आप देखो तो आप तीस से तीन क्वेश्चन ज़्यादा पे हो मतलब आपके पास नौ क्वेश्चन गलत करने की पॉसिबिलिटी है। आपके पास नौ क्वेश्चन गलत करने की पॉसिबिलिटी है। मतलब क्या हुआ? आपने 39 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, उसमें से आपके आउट ऑफ़ 39 आपके 30 क्वेश्चन सही हो रहे हैं और 30 क्वेश्चन जैसा मैंने आपसे कहा, आप एक्चुअल से जो आपको क्वालिफाइंग है, उससे तीन क्वेश्चन ज़्यादा सही कर रहे हो और एक क्वेश्चन सही किया मतलब आपको एक लिबर्टी मिल गई तीन क्वेश्चन गलत करने की। तो आपने यहाँ पे तीन क्वेश्चन ज़्यादा सही किए तो आपके पास लिबर्टी है नौ क्वेश्चन गलत करने की। इफ़ेक्टिव आपका अभी भी 27 क्वेश्चन ही सही रहेगा। सेकेंड पॉसिबिलिटी क्या है? आप अगर 55 क्वेश्चन कर रहे हो, सपोज़ आपने 34 क्वेश्चन सही किया, आपने 34 क्वेश्चन सही किया, तो अब 34 सही किया तो आपने एक्चुअल 27 से कितना ज़्यादा किया है? सात क्वेश्चन ज़्यादा सही कर दिए हैं। तो मतलब आपके पास इफ़ेक्टिव पॉसिबिलिटी है 21 क्वेश्चन गलत करने की, 21 क्वेश्चन गलत करने की। ऐसे थर्ड पॉसिबिलिटी भी आप देख सकते हो। जो मैं बच्चों से कहता हूँ आइडियल अप्रोच इसी के आसपास कहीं होती है। मतलब अगर आप मुझसे पूछोगे तो आइडियल अप्रोच में बच्चों से कहूँगा इससे कम क्वेश्चन नहीं करना है, अगर अनटिल अनलेस आप एकदम श्योर हो कि मेरा जो कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ। अगर आप श्योर नहीं हो तो आपको मिनिमम 50 से 55 क्वेश्चन तो, या एक आइडियल रेंज है, ये मैं कह सकता हूँ, मिनिमम नहीं कह रहा हूँ, एक आइडियल रेंज है कि इतना तो आपको करना ही करना है क्वेश्चंस में। अब ज़ाहिर सी बात है आपको 27 सही करना है, तो मान लो अगर आपने 40 क्वेश्चन सही कर दिए तो आपके 15 क्वेश्चन रॉन्ग होंगे, उसके अकॉर्डिंग आपके मार्क्स बन जाएँगे। या मान लो आपने 34 सही किए तो आपके पास एक पॉसिबिलिटी है 21 गलत करने की। तो एक ये मोटा मोटा आपको अंदाज़ा हो जाएगा। और आप देखो ना कितना सिंपल है, हमें कितने क्वेश्चन करने हैं, 34 क्वेश्चन सही करने हैं सिर्फ, और आपके पास एक गलत का भी बहुत बड़ा पिटारा खुल गया 21 क्वेश्चन गलत करने का। अब 34 क्वेश्चन अगर बेटा आपको सही करने तो आप सोचो कितना आसान है। 34 सही का मतलब <clears throat> अगर मैं बात करूँ मैथ्स, रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन की, तो मैं बात करूँ मैं 10, 12, 12, मैंने 10 क्वेश्चन मैथ्स से कर लिए, 12 रीजनिंग कर लिए, 12 कॉम्प्रिहेंशन कर लिए। या मान लो मेरी रीजनिंग बहुत अच्छी है, मैंने इसको 15 कर लिया, मेरा मैथ्स वीक है, मैंने यहाँ पे 8 ही किया, और 8 क्वेश्चन उन्हीं 20% में से पक्का आ जाएँगे। तो कितना हो गया, 15 प्लस 8 23 हो गया। कॉम्प्रिहेंशन में मैंने 11 कर दिया।
कॉम्प्रिहेंशन में मैंने 11 कर दिया, मेरा कॉम्प्रिहेंशन बहुत वीक है, मैंने कॉम्प्रिहेंशन में 5 कर दिया, मेरा रीजनिंग अच्छा है मैंने 15 कर दिया, मेरा मैथ्स अच्छा है मैंने 14 कर दिया। 34 क्वेश्चन सही करने हैं केवल, और देखो आपके पास उसके बाद भी 21 क्वेश्चन गलत करने की अच्छी खासी पॉसिबिलिटीज हैं। तो एक अल्टीमेटली आप देखो तो आपको सब कुछ नहीं जानना है। ये देखो मैथ्स बहुत वीक है, आप मैथ्स को और कम कर दो, 5 कर दिया, रीजनिंग को आप 18 19 कर दो, क्योंकि रीजनिंग तो आपको आ रही होती कई बार। तो 18 और 5 कितना हो गया, 18 5 23, अब कितने बच गए, कॉम्प्रिहेंशन में 11 हो गए आपको, जो आपको सही करने हैं। बाकी आप देखो गलत करने की पॉसिबिलिटी कितनी है, 21 क्वेश्चन गलत करने की भी पॉसिबिलिटी आपके पास यहां पे है। तो मोटा मोटा अगर आप देखो तो सब कुछ नहीं जानना है, लिमिटेड चीजें जाननी है, और लिमिटेड चीजें जान के भी आप एग्जाम को क्लियर कर सकते हो, क्वालिफाई कर सकते हो। तो होप आप इसको मॉक में ट्राई करोगे, इन स्ट्रेटजीज को एक बार करके देखोगे, और इसके बाद भी आपको डाउट रहते हैं तो आप डिस्कस कर सकते हो, आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो। लेकिन होल आइडिया क्या है, होल आइडिया ये है कि आप मिनिमम एफर्ट के साथ भी पूरे पेपर को क्लियर कर सकते हो। ठीक है, all the best for examination, thanks for.